सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल target UPTET CTET को और बेल आइकन को दबाइए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी भावी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं का आपके अपने चैनल target UPTET CTET में। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आपके पवन सीरीज के संस्कृत सब्जेक्ट के अतिलघुत्तरीय क्वेश्चंस का पार्ट सेकंड। दोस्तों चलिए पार्ट सेकंड में जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं उनको हम देख लेते हैं। और यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूं दोस्तों कि हम लोगों ने संस्कृत का भी आप लोग के यहाँ पर दो पार्ट बना दिया है, बहुविकल्पी क्वेश्चंस का भी और दो पार्ट अतिलघुत्तरीय क्वेश्चंस का भी पवन सीरीज में। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। नदीषु गंगा श्रेष्ठा रेखांकित पद में कौन सा कारक एवं विभक्ति है? तो दोस्तों नदीषु में अधिकरण कारक और सप्तमी विभक्ति होती है। सप्तमी विभक्ति में जो नदी का रूप चलता है वो चलता है नद्याम नद्यो नदीषु। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए अधिकरण कारक एवं सप्तमी विभक्ति बिल्कुल सही है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, ज्ञानम भारम क्रियो बिना श्लोक का क्या अर्थ है? दोस्तों उपयोग में न आने वाला ज्ञान भार के समान होता है, यानी कि जो ज्ञान आपने सीखा है वो कहीं ना कहीं आपके जीवन में उपयोग हो, दैनिक जीवन में आपके काम आए, तब तो उसका कोई महत्व है। और ऐसा ज्ञान जो आप लेते हो जिसका कोई उपयोग ही नहीं है आपके जीवन में, तो वो क्या होता है? वो ज्ञान भार के समान होता है। अगला क्वेश्चन है, विद्या धर्मेण शोभते श्लोक का क्या अर्थ है? दोस्तों विद्या धर्म से ही शोभा देती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कर्ण कारक का चिन्ह क्या है? दोस्तों कर्ण कारक का चिन्ह होता है से या द्वारा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अधिकरण कारक का चिन्ह क्या होता है? दोस्तों अधिकरण कारक जो होता है वो होता है उसमें होती है सप्तमी विभक्ति। और दोस्तों अधिकरण कारक का जो चिन्ह होता है वो होता है में, पर या ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए से अलग होने के अर्थ में दिया है, तो दोस्तों ये यहाँ पर दिया है अपादान कारक का चिन्ह। तो दोस्तों यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन में अधिकरण कारक का चिन्ह, तो आपको अधिकरण कारक के चिन्ह में क्या लिखना है? में, पर या ऊपर। इसका एग्जाम्पल मैं बताती हूँ आपको दोस्तों, छात्र विद्यालय में पढ़ता है, तो दोस्तों इसमें हो जाएगा अधिकरण कारक। इसके अलावा वृक्षे खगा तिष्ठन्ति, यानी कि वृक्ष पर पक्षी बैठते हैं, तो यहाँ पर देखिए पर आया। तो दोस्तों ये सब होते हैं अधिकरण कारक के चिन्ह। तो यहाँ पर दे दिया है से अलग होने के अर्थ में, ये बिल्कुल गलत है, इसको आप सही कर लीजिएगा। से अलग होने के अर्थ में अपादान कारक होता है, और अपादान कारक आप सभी लोग जानते हैं। अपादान कारक अगर मैं एग्जाम्पल की बात करूं तो इसमें हो जाएगा वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, यानी कि अलग होने के अर्थ में। अब आप देखिए क्वेश्चन यहाँ पर वृक्ष से पत्ते गिरते हैं में कौन सा यहाँ पर कारक चिन्ह होगा? तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा से अलग होने के अर्थ में यहाँ पर अपादान कारक। ठीक है, तो यहाँ आप लोग सही कर लीजिएगा। अधिकरण कारक का चिन्ह क्या होता है? में, पर या ऊपर होता है, इसको कट करके। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, सुलेख का क्या अर्थ है? दोस्तों सुलेख का अर्थ होता है सुंदर और सुस्पष्ट लिखना। अनुलेख क्या है? अनुलेख का अर्थ है जैसा लिखा गया है ठीक वैसा ही लिखना।
श्रुतलेख का क्या अर्थ है? श्रुत का अर्थ है सुनना, अर्थात सुनकर उसी बात को लिखना, जिसको हम इंग्लिश में डिक्टेशन भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों प्रत्यय प्रधान रूप से दो प्रकार के होते हैं, कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अगला क्वेश्चन है, संस्कृत में उपसर्गों की संख्या कितनी मानी गई है? दोस्तों संस्कृत में उपसर्गों की संख्या मानी गई है 22। इसके बाद है, उपसर्ग क्या होते हैं? दोस्तों उपसर्ग ऐसे शब्दांश जो शब्द के पूर्व में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं। जैसे हार में प्र उपसर्ग जुड़ा है तो ये क्या हो गया है? प्रहार हो गया है। अगला क्वेश्चन है, वाच्य क्या है? किसी बात को कहने का ढंग ही वाच्य कहलाता है। इसके बाद है, वाच्य के कितने भेद होते हैं? दोस्तों वाच्य के संस्कृत में 3 भेद होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अगला क्वेश्चन है, वी उपसर्ग लगाकर 5 शब्द बनाइए। दोस्तों वी उपसर्ग कहाँ लगता है? किसी भी शब्द के आगे लगता है। जैसे हार में लगा तो विहार हो गया, जय में लगा तो विजय हो गया, वाद में लगा तो विवाद हो गया, राम में लगा है तो विराम हो गया, देश में लगा है तो विदेश हो गया। तो ये 5 शब्द मिल गए जो कि वी उपसर्ग से मिलकर बने हुए हैं। इसके बाद है, अनु उपसर्ग का प्रयोग कर कोई 3 शब्द बनाइए। दोस्तों देखिए, अनुरोध, अनुगमन और अनुग्रह। अगला क्वेश्चन है, प्र उपसर्ग के प्रयोग से कोई 4 शब्द बनाइए। तो दोस्तों देखिए, प्रहार, प्रगति, प्रतीक और प्रचार। अगला क्वेश्चन है, तब्यत, तब्य प्रत्यय से कोई 2 शब्द बनाइए। तो पठ, तब्यत, पठितव्यम और क्रिधन तब्यत में के कर्तव्यम। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, कत प्रत्यय के प्रयोग से कोई 4 शब्द बनाइए। दोस्तों देखिए, हस में जब हस में जुड़ेगा तो ये हो जाएगा हसितम, दा में जुड़ेगा तो ये हो जाएगा दत्तम, भू में जुड़ेगा तो भू धातु में भूतम और ग्रह में जुड़ करके ग्रहीतम। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यय को परिभाषित कीजिए। ऐसे शब्द जो धातु के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं वे प्रत्यय कहलाते हैं। यानी कि उपसर्ग किसी भी धातु के पहले जुड़ते हैं और जो प्रत्यय होते हैं वो क्या होते हैं, वो बाद में जुड़ते हैं। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, संस्कृत शिक्षण में उपर्युक्त उपकरणों का उल्लेख कीजिए या फिर नामोल्लेख कीजिए। श्यामपट्ट, चार्ट, हरितपट और मानचित्र। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, पितृ शब्द का रूप पंचमी विभक्ति के तीनों वचनों में लिखिए। दोस्तों देखिए यहाँ पर पितु पितृभ्याम, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा आ की मात्रा लगी है, ये नहीं रहेगा और यहाँ पर म के नीचे हलंत रहेगा, तो यहाँ पर दोस्तों सही कर लीजिएगा आप लोग, पितु पितृभ्याम और पितृभ्य। दोस्तों यहाँ पर बस आपको थोड़ा सा सही करना है, यहाँ पर ये आ की मात्रा एक्स्ट्रा लगी इसको हटा देना है और यहाँ पर माँ के नीचे हलंत लगा देना, बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ पर ये। इसके बाद है आगे अगला क्वेश्चन है, झलाम जसोदंते किस संधि का सूत्र है, इसकी परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो दोस्तों यहाँ पर रहेगा जशत्व संधि, क्योंकि ये परिभाषा है जसत्व संधि की। तो यहाँ पर आप लोग आधा श बना लीजिएगा इसको। यहाँ पर देखिए श बना हुआ है, यहीं पर यहाँ पर ये आधा श रहेगा। जसत्व संधि, यदि वर्ग का प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ और य र ल व में से कोई वर्ण हो तो अपने ही वर्ग के तृतीय वर्ण हो जाते हैं। जैसे दिक धन अंबर मिलकर के दिगंबर, यानी कि क वर्ग में क पहला वर्ण है और जो ग है वो तीसरा वर्ण है। तो देखिए पहले वर्ण का क्या हो गया, तीसरा वर्ण हो गया, क की जगह पर ग हो गया, दिक धन अंबर दिगंबर हो गया। और यहाँ पर जगदीश दिया हुआ है, तो यहाँ पर दोस्तों सही कर लीजिएगा आप लोग, जगत धन ईश जगदीश होगा। यहाँ पर जहाँ र दिया है यहाँ त रहेगा और त के नीचे हलंत रहेगा और त थ द, तो यहाँ पर देखिए आप लोग त का क्या हो गया, द हो गया। यहाँ पर भी पहले वर्ग के पहले अक्षर की जगह पर तीसरा अक्षर हो गया, द हो गया, ठीक है। तो जगत धन ईश जगदीश हो गया। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, अस धातु लंग लकार का रूप उत्तम पुरुष के तीनों वचनों में लिखिए। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर है आसम, आस्म, आस्म, बिल्कुल सही आंसर है ये 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अभि उपसर्ग लगाकर कोई चार शब्द बनाइए। तो दोस्तों देखिए अभिमान, अमित, अभिज्ञानम और अभिमुखम। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पश्चिम शब्द में धातु एवं प्रत्यय लिखिए। दोस्तों यहाँ पर होगा दृश्य धातु, ठीक है। पश्चिम ये है सतिर प्रत्यय में दृश्य धातु का, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग सही कर लीजिएगा, दृश्य धातु, बाकी सतिर प्रत्यय ठीक दिया हुआ है। तो यहाँ पर धातु पूछा है तो धातु में दृश्य धातु और प्रत्यय सतिर प्रत्यय। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, रामाय गाम ददाति में कौन सा कारक है? दोस्तों राम गाय को दान करता है, तो इसमें दान करने के संबंध में होती है चतुर्थी विभक्ति एक वचन, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर बिल्कुल सही दिया है। अगला क्वेश्चन है, गुरु शब्द के सप्तमी विभक्ति के सभी वचनों के रूप लिखिए। दोस्तों देखिए यहाँ पर गुरौ, गुरुओ, गुरुषु बिल्कुल सही दिया हुआ है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नायक का संधि विच्छेद कीजिए तथा संधि का नाम लिखिए। दोस्तों नायक का जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो ये होगा नय धन अकह, यहाँ पर नौ धन अकह लिखा है, इसको आप सही कर लीजिए, नय धन अकह, ठीक है। तो यहाँ पर नायक में संधि हो जाएगी दोस्तों आप लोगों की आयादि स्वर संधि, आप लोग सही कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। बस यहाँ पर ऐ की मात्रा लगानी है आपको। इसके बाद है आगे, गम धातु में कत्वा प्रत्यय लगाकर शब्द बनाइए। दोस्तों यहाँ पर देखिए गम धातु में प्रत्यय लगाएंगे कत्वा, तो ये बन जाएगा गत्वा प्रत्यय, यानी कि गत्वा शब्द बन जाएगा। इसके बाद आगे है, अक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? दोस्तों अक प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण हैं अ, ई, उ, री, री। अगला क्वेश्चन है, गम धातु में कोई दो उपसर्ग लगाकर शब्द बनाइए। दोस्तों देखिए गम धातु में अगर हम अनु उपसर्ग लगाएंगे तो ये हो जाएगा अनुगमन, अगर प्रति उपसर्ग लगाएंगे हम गम धातु में तो ये हो जाएगा प्रतिगमन, ठीक है।
तो यहाँ पर आप लोग सही कर लीजिएगा, गमन रहेगा, गम लिखा है। इसके बाद है दीर्घ स्वर कितने होते हैं? तो दोस्तों दीर्घ स्वरों की संख्या जो होती है वो होती है 7, ठीक है। और यहाँ पर दिया है 8, तो इसको आप सही कर लीजिए। दीर्घ स्वरों की संख्या 7 होती है। तो यहाँ पर जितने भी स्वर दिए हुए हैं ये सब दीर्घ हैं, सिर्फ री को छोड़कर। री जो होता है वो ह्रस्व होता है दोस्तों। ह्रस्व भी मैं आप लोग को बता दूं, जो ह्रस्व होते हैं वो 5 स्वर होते हैं और जो दीर्घ होते हैं वो 7 होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दीर्घ स्वरों की संख्या 7 होगी, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। बस ये री इसमें नहीं रहेगा, री एक्स्ट्रा इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। री क्या है? ह्रस्व स्वर है। ये किसके साथ आएगा? ये आएगा अ, ई, उ, री, री, ठीक है, इसमें आएगा। तो ये होते हैं ह्रस्व स्वर। ये टोटल होते हैं 5। तो ह्रस्व स्वर 5 होते हैं और दीर्घ स्वर 7 होते हैं। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, अनुस्वार तथा अनुनासिक का एक एक उदाहरण दीजिए। तो दोस्तों देखिए, अनुस्वार का उदाहरण धर्मम चर मिलकर के धर्मांचर बन जाएगा और अनुनासिक का उदाहरण देखिए दिग्धन नाथ मिलकर के दिंगनाथ। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, वांगमयम शब्द का संधि विच्छेद कीजिए तथा संधि का नाम लिखिए। दोस्तों वांगमयम का हम संधि विच्छेद करेंगे तो वाक धनमयम मिलकर के वांगमयम बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परोपकार शब्द का समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम लिखिए। दोस्तों यहाँ पर परोपकार शब्द में होता है तत्पुरुष समास, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर परोपकार होगा, तो यहाँ पर जब परोपकार का हम समास विग्रह करेंगे तो ये होगा परेशाम उपकार, यानी कि परेशाम उपकार, ये हो जाएगा अलग अलग समास विग्रह और ये होगा तत्पुरुष समास। यहाँ पर दोस्तों देखिए परोपकार का संधि विच्छेद कर दिया है पर धन उपकार करके, तो यहाँ पर संधि विच्छेद नहीं करनी है हमको, हमको क्या करना है, समास विग्रह करना। तो समास विग्रह हम कैसे लिखेंगे, परोपकार का, परोपकार का परेशाम और उपकार अलग अलग शब्द रहेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा परोपकार। इसके बाद है मातृ शब्द के षष्ठी विभक्ति के तीनों वचनों में रूप लिखिए। तो दोस्तों ये हो जाएगा मातु मात्रो मातृणाम। इसके बाद दोस्तों अगला है श्रु सुनना धातु लट लकार प्रथम पुरुष के सभी वचनों के रूप यहाँ पर लिखिए। दोस्तों देखिए जब इसका हम श्रु धातु का लट लकार का रूप देखते हैं तो यहाँ पर एक वचन में आता है त्रिडेति, त्रिडता और त्रिडवंती, ठीक है। तो ये हो गया आपका लट लकार का प्रथम पुरुष का रूप।
प्रारब्ध मुत्तमजनाः न परिव्यजन्ति श्लोकांश का अर्थ लिखिए। दोस्तों प्रारब्ध कर्म घटना अनुकूल प्रतिकूल परिस्थिति शरीर के रहने तक रहती है, परंतु ज्ञानी पर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, युष्मद शब्द के प्रथमा विभक्ति के तीनों वचनों का रूप लिखिए। युष्मद शब्द के प्रथमा विभक्ति का जो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर रूप चलता है वो देखिए, तीनों वचनों में युष्मद शब्द के रूप प्रथमा विभक्ति त्वम, युवाम, यूयम, बिल्कुल सही है दोस्तों। इसके बाद है बलिम याचते वसुधाम में बलि का कर्म संज्ञा विधायक सूत्र लिखिए। दोस्तों देखिए, धरती पर बल ही पूजनीय है, जिस प्रकार चींटी अपने बल के द्वारा कार्य करती है तो यह कार्य कर्म संज्ञा विधायक सूत्र में आता है। सूत्र, इस पृथ्वी पर कर्म है प्रधान पूज्य है। अगला क्वेश्चन है, श्याम बुद्धिमान लड़का है वाक्य का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। श्याम बुद्धिमान है बालक अस्ति। अगला क्वेश्चन है, पितरौ शब्द का समास विग्रह एवं समास का नाम लिखिए। दोस्तों पितरौ शब्द मैंने कई बार आपको रिपीट करके बताया भी है कई सारे क्वेश्चंस में। जब इसका हम समास विग्रह करेंगे, विच्छेद नहीं समास विग्रह करेंगे तो माता च पिता च, यहाँ पर माता च और पिता च होगा। आप लोग यहाँ पर माता व लिखा है, माता च होगा, सही कर लीजिएगा। माता च पिता च मिल करके ये हो जाएगा पितरौ और यह होता है एक स्पेस द्वंद्व समास। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? दोस्तों अक प्रत्याहार के अंतर्गत अ, ई, उ, री, री 5 वर्ण आते हैं। इसके बाद है यहाँ पर दोस्तों देखिए अस्मद होगा। अस्मद शब्द के प्रथमा विभक्ति के तीनों वचनों में रूप लिखिए। दोस्तों ये हो जाएगा अहम, आवाम, वयम। बहुत ही आसान है, तो अस्मद शब्द रूप है ये, यहाँ पर पा लिखा है, मां कर लीजिएगा। आगे है अच प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? दोस्तों अच प्रत्याहार के अंतर्गत अ, ई, उ, री, ल, ए, ऐ, ओ और औ आते हैं। इसके बाद है वृत्त यत्नेन संरक्षिता श्लोक का अर्थ लिखिए। दोस्तों ये हो जाएगा चरित्र की रक्षा यत्न पूर्वक करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, नासिका के द्वारा किन वर्णों का उच्चारण किया जाता है? दोस्तों देखिए इयम वर्णम यानी कि इय, अंग, इय, ड़, न, म वर्णों का उच्चारण किया जाता है। इनका जो उच्चारण स्थान होता है वो नासिका यानी कि नाक के द्वारा इनका उच्चारण होता है। तो अगला क्वेश्चन है, भगवान वासुदेव को नमस्कार है वाक्य का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। तो भगवतः वासुदेवे नमः। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्र उपसर्ग लगाकर कोई दो शब्द लिखिए। दोस्तों देखिए प्र उपसर्ग लगा करके प्रसार, प्रमाणम, प्रहार और प्रकार। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, दीर्घ संधि का सूत्र लिखिए। बहुत ही इजी है, 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अकः सवर्णे दीर्घ।
इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, सह साकम समम सार्धम शब्दों के योग में किस विभक्ति का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसमें प्रयोग किया जाता है तृतीया विभक्ति का। दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपके जितने फ्रेंड्स हैं सबको इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे अधिक से अधिक जो हमारे डीएलएड के भाई बहन हैं हमसे जुड़े और इस वीडियो का लाभ ले सके। दोस्तों पवन सीरीज और राजन सीरीज दोनों को पढ़ाने का मात्र एक ही उद्देश्य है हमारा कि आप लोग के सभी सब्जेक्ट बिल्कुल तैयार हो जाएं, आप लोग एग्जाम के लिए रेडी हो जाएं और बिना किसी भय के एग्जाम को दे पाएं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे हम जो भी नई वीडियोस बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। अब दोस्तों चलिए आगे देखते हैं। न्यायात पथ प्रविचलन्ति पदम न धीराः श्लोकांश का अर्थ लिखिए। दोस्तों इसका अर्थ होगा सज्जन पुरुष न्याय के मार्ग पर चलते हुए कभी विचलित नहीं होते। आगे है 21 संख्या को संस्कृत में लिखिए। दोस्तों इसको हम संस्कृत में लिखेंगे एकविंशति। इसके बाद है सप्ताध्यायी शब्द में कौन सा समास प्रयुक्त होगा? तो दोस्तों इसमें प्रयुक्त होगा द्विगु समास, क्योंकि क्या है सप्त यानी कि सात संख्यावाची शब्द होगा अगर जहां पर भी वहां पर कौन सा समास होगा? द्विगु समास। अगला क्वेश्चन है अस्मद शब्द के द्वितीय विभक्ति के तीनों वचनों का रूप लिखिए। दोस्तों ये हो जाएगा माम, आवाम, आसमान। बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ पर आपके सभी अति लघुत्तरीय क्वेश्चंस पवन सीरीज के कंप्लीट होते हैं आपके संस्कृत सब्जेक्ट के। दोस्तों इसके बाद हम लोग लघुत्तरीय क्वेश्चन भी पढ़ाएंगे, क्योंकि आप लोगों की भारी डिमांड आ रही है कि मैम प्लीज आप लोग लघुत्तरीय क्वेश्चंस को भी कंप्लीट पढ़ा दीजिए, संस्कृत में प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों हम लोग जरूर पढ़ाएंगे आप लोगों को। इसके अलावा अगर आपको कहीं भी कोई भी समस्या है, किसी क्वेश्चन में कहीं भी कोई डाउट है, तो आप लोग प्लीज कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए, हम आपके सभी डाउट्स को क्लियर करेंगे। बस आपको क्या करना है, कमेंट करना है और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करना है, चाहे व्हाट्सएप हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, कहीं पर भी, जिससे अधिक से अधिक डीएलएड के भाई बहन हमसे जुड़े, एग्जाम में अच्छा स्कोर करें। क्योंकि दोस्तों जब आप सभी सेमेस्टर में अच्छा स्कोर किए रहेंगे तभी आपका टोटल रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसके लिए आपको हर सेमेस्टर में मेहनत करनी है और हर सेमेस्टर में अच्छे नंबर लेकर के आने हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही चैनल से बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।